दोस्तों cloud computing high demanding skills में से एक है। इस फील्ड में आज भी क्लाउड एक्सपर्ट्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है। तो ऐसे में अगर आप एक क्लाउड एक्सपर्ट्स बनकर अच्छी सैलरी पैकेज पाना चाहते हैं या अगर आप स्टूडेंट और क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में नए नए स्किल्स को सीखना चाहते हैं, तो ऐसे में आज के इस वीडियो में मैं आपको जो बेस्ट सर्टिफिकेशन कोर्सेज है क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में, जो कि जिससे कि यहाँ पर aws प्रोवाइड कर रही है, उसके बारे में पूरी अपडेट देने वाला हूँ। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि aws के सर्टिफिकेट को आप लोग कैसे यहाँ पर सिर्फ कुछ घंटे यहाँ पर क्लास को करके, सेशन को करके यहाँ पर सर्टिफिकेट को अपने नाम कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं सर्टिफिकेशन से आपको क्या बेनिफिट यहाँ पर मिलने वाली है। तो दोस्तों अगर आप इन फ्यूचर किसी भी कंपनी में इंटर्नशिप के लिए अप्लाई करेंगे, as a cloud computing expert काम करना चाहेंगे, नए नए स्किल्स को यहाँ पर सीखना चाहेंगे, इंटर्नशिप करना चाहेंगे, तो यहाँ पर ये सर्टिफिकेशन बहुत ही आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगी, गेम चेंजर साबित होगी, क्योंकि इस सर्टिफिकेशन के साथ आप लोग के यहाँ पर चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे उस इंटर्नशिप में सेलेक्ट होने की। और अगर आप लोग यहाँ पर एक बार इंटर्नशिप में सेलेक्ट हो जाते हो तो आप सभी को पता है नए नए स्किल्स को सीखने के साथ साथ रियल वर्ल्ड एक्सपीरियंस के साथ साथ आपको इंटर्नशिप की सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड की जाती है। और इसी के साथ अगर आप इन फ्यूचर किसी भी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करेंगे तो ये इंटर्नशिप की सर्टिफिकेट आपके करियर को बूस्ट कर सकती है। तो अब फाइनली बात करते हैं सैलरी पैकेज के बारे में। तो एक क्लाउड कंप्यूटिंग इंजीनियर एक्सपर्ट की सैलरी सही सर्टिफिकेशन कोर्सेज के साथ 15 से लेकर के 24 लाख के बीच हो सकती है। तो अगर आप भी इस फील्ड में इंटरेस्टेड और क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में, नेटवर्किंग के बारे में, सिक्योरिटी के बारे में, डाटाबेस के बारे में सीखना चाहते हैं तो आज की वीडियो बिल्कुल आपके लिए। वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा, मैं आपको यहाँ पर एक एक करके पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए सीधे चलते हैं amazon के हम लोग ऑफिशियल साइट की तरफ, जहां से मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर पाऊंगा। लेकिन उससे पहले यहां पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें। तो यहाँ पर हम लोग aws के ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं, जिसके अंदर एविशम डे ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस को लॉन्च किया गया। आप देख सकते हैं सिंपली यहाँ पर आप देख सकते हैं 29 सितंबर 2022 को एक कॉन्फ्रेंस होने वाली है, ऑनलाइन सेशन होने वाला है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको अपने 3 घंटे यहाँ पर इन्वेस्ट करने हैं। उसके बाद कंपनी ने साफ साफ मेंशन कर रखा है यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडेंस भी दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर इवेंट हाईलाइट में हम लोग जाकर के देख सकते हैं लगभग 5 मॉड्यूल होने वाले हैं, पांचों सेशन को आपको यहाँ पर अटेंड करना होगा। सारे सेशन में आपको वीडियो ट्यूटोरियल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ साथ लाइव क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन भी होने वाला है, मतलब यहाँ पर लाइव आप लोग क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं टाइमिंग की। डेट तो मैंने आपको बता दिया 29 सितंबर होने वाला है। कॉन्फ्रेंस टाइम की अगर बात करें तो इंडिया में आप देख सकते हैं टाइम यहाँ पर 6 AM से लेकर के 9 AM में यहाँ पर पहला मॉड्यूल यहाँ पर होने वाला है। दूसरी टाइमिंग यहाँ पर दस थर्टी, टेन थर्टी से लेकर के वन थर्टी पी एम होने वाली है और तीसरी टाइमिंग स्लॉट यहाँ पर टू थर्टी पी एम से लेकर के फाइव थर्टी पी एम है। तो आप यहाँ पर तीन टाइम देख सकते हैं, तीनों टाइम में से आप किसी भी टाइम स्लॉट में यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। आपको मेल के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। आगे मैं आपको अपनी मेल भी यहाँ पर दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है और आपको कैसे इस सेशन को यहाँ पर ज्वाइन करना होता है।
तो अब बात कर लेते हैं कि सेशन के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें सिखाई जाएंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल पांच सेशन होने वाला है। पहला यहाँ पर इंट्रोडक्शन टू AWS होने वाला है, जिसके अंदर आपको इस मॉड्यूल के अंदर ये सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी, जैसे कि क्लाउड कंप्यूटिंग के बेसिक यहाँ पर बातें सिखाई जाएंगी। और सबसे अच्छी बात जो मुझे यहाँ पर लगी, जो भी आपके स्पीकर होने वाले वो सारे AWS के सर्टिफाइड यहाँ पर ट्रेनर होने वाले, जो आपको यहाँ पर ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। आप जितने भी सेशन में यहाँ पर देखेंगे जो भी स्पीकर यहाँ पर होने वाले वो सारे AWS के सर्टिफाइड ट्रेनर होने वाले, तो उनके थ्रू आपको यहाँ पर सेशन को प्रोवाइड किया जाएगा। जो भी स्किल्स सिखाई जाएंगी वो सारे आपको AWS के ट्रेनर, सर्टिफाइड ट्रेनर के थ्रू यहाँ पर सिखाई जाएगी। तो अगर आपको AWS के सर्टिफाइड ट्रेनर के थ्रू यहाँ पर क्लाउड कंप्यूटिंग से रिलेटेड कोर्सेज अगर यहाँ पर मिल रही है, जो भी सेशन यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है, तो बहुत ही अच्छी यहाँ पर आप सभी के लिए अपॉर्चुनिटी निकलकर सामने आ रही है। आप सभी को यहाँ पर जरूर रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। इसी तरीके से आप लोग यहाँ पर पांचों मॉड्यूल के बारे में देख लीजिएगा। दूसरे मॉड्यूल में यहाँ पर introduction to AWS services, compute, storage और डाटाबेस के बारे में आपको यहाँ पर बताया जाएगा। उसी तरह यहाँ पर तीसरा मॉड्यूल में आप देख सकते हैं introduction to AWS services, networking और सिक्योरिटी के बारे में भी आपको यहाँ पर नई नई चीज़ें यहाँ पर सीखने को मिल जाएगी। चौथी मॉड्यूल में इनोवेशन विथ AWS के बारे में आपको बताया जाएगा। उसके बाद लास्ट मॉड्यूल में यहाँ पर कोर्स समरी के बारे में आपको बताया जाएगा, जिसके अंदर ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बताई जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने साफ साफ मेंशन कर रखा है इस कोर्स को, इस सेशन को यहाँ पर जो लोग बिगिनर है, जिससे कोई यहाँ पर नॉलेज नहीं है, वो लोग भी यहाँ पर अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ IT के मैनेजर, IT engineer, जो भी वर्किंग प्रोफेशनल है वो लोग भी यहाँ पर इसे अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग स्टूडेंट है वो लोग भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कैसे करना है स्टूडेंट को, इसके बारे में मैं आपको आगे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पूरी दिखाऊंगा। तो अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये बिल्कुल फ्री, आपको यहाँ पर एक भी रुपया खर्च करने की जरूरत नहीं है। सर्टिफिकेशन के लिए भी आपको यहाँ पर एक भी रुपया खर्च करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद जो भी इंस्ट्रक्शन होगी आपको मेल के थ्रू यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आती है, how do I get the certificate of attendance, कि आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडेंस कैसे प्रोवाइड किया जाएगा। तो यहाँ पर कंपनी ने साफ साफ मेंशन कर रखा है completing watching all five modules, मतलब पांचों मॉड्यूल को यहाँ पर आपको कंप्लीटली देखना होगा, उसके बाद ही आपको यहाँ पर एक सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडेंस प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये आपको कहाँ मिलेगा, तो ये आपको इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस से पहले आपके ईमेल एड्रेस पे यहाँ पर सेंड कर दिया जाएगा। जिस भी ईमेल एड्रेस, एड्रेस को आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के टाइम डालिएगा, उसी ईमेल एड्रेस पे आपको आपका यहाँ पर सर्टिफिकेट रिसीव हो जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं इस सेशन के लिए आप लोग अपने टाइम को मैनेज करते हो, जो भी टाइम आपके लिए बेस्ट है उस टाइम को यहाँ पर चूज करके इस सेशन को कंप्लीटली वॉच कर सकते हैं। तो आप लोग डेट को याद रखिएगा 29 सितंबर 2022 होने वाला है, जिसकी यहाँ पर ड्यूरेशन आप देख सकते हैं लगभग तीन घंटे के यहाँ पर सेशन होने वाले हैं। पांचों सेशन को आपको यहाँ पर अटेंड करना, उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट यहाँ पर इकतीस अक्टूबर से पहले आपके मेल पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं आपको रजिस्टर कैसे करना है। तो सिंपली आपको यहाँ पर रजिस्टर नाउ का बटन दिख जाएगा, जिसपे आपको जाकर के क्लिक करना है। एज अ रिजल्ट यहाँ पर एक न्यू रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुलकर सामने आ जाएगा, जिसमें आपको अपने first name, last name, country region डालना है, स्टेट डालना है, सिटी डालना है, पोस्टल कोड डालना है, फोन नंबर डालना है, मोबाइल फोन डालना है। उसके बाद यहाँ पर tell us a bit about you, तो यहीं पर आप लोगों को ध्यान से देखना है। यहाँ पर आप देखेंगे जॉब टाइटल लिखा हुआ है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर माई इंटरेस्ट यहाँ पर पर्सनल कर देना है। उसके बाद जॉब टाइटल, अगर आप स्टूडेंट है तो आपको यहाँ पर स्टूडेंट डालना है। कंपनी नेम में आपको अपने कॉलेज का नाम डालना है।
इंडस्ट्री में आपको यहाँ पर जिस भी फील्ड से आप जिस भी ब्रांच से आते हैं उसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। जैसे मैंने यहाँ पर कंप्यूटर एंड इलेक्ट्रॉनिक यहाँ पर सेलेक्ट किया, आप लोग यहाँ पर कुछ और भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। बहुत सारी यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन दी गई है। तो इसी के साथ यहाँ पर कंपनी टाइप में आप लोग कुछ भी डाल सकते हैं। आपकी यहाँ पर जो भी इंस्टीट्यूट है, जो भी कॉलेज, अगर गवर्नमेंट है तो आप लोग यहाँ पर गवर्नमेंट डाल सकते हैं। कंपनी साइज में आप लोग यहाँ पर कुछ भी डाल सकते हैं। लेवल ऑफ AWS यूजेज में आपको यहाँ पर चूज कर लेना, do not use AWS today, मतलब आपको AWS के बारे में यहाँ पर ज़्यादा नॉलेज नहीं है। यूज केस में आपको यहाँ पर कुछ भी डाल देनी, जैसे कि AI, machine learning, big data analytical and business intelligence से रिलेटेड आपको यहाँ पर जिस भी चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट है उसे आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। तो यहाँ पर कुछ इसी तरीके से आपको सारे डाटा को सही तरीके से फिल करने के बाद नीचे चले जाना, जहाँ पर आपको यहाँ पर जो भी ऑप्शन चेक बॉक्स मिलेगा वहाँ पर आपको टिक कर देना। उसके बाद आपको अपने ईमेल आईडी के साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपने ईमेल आईडी के साथ एक पासवर्ड को जनरेट करना होगा। सबसे पहले आपको अपनी ईमेल डालनी होगी, उसके बाद पासवर्ड डालनी होगी, फिर पासवर्ड को रिपीट करना होगा। इसी ईमेल आईडी और पासवर्ड से आप लोग यहाँ पर जो भी सेशन लाइव होगी उसे आप लोग अटेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं पासवर्ड में कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, जैसे कि पासवर्ड आपका यहाँ पर एट से लेकर के फोर्टीन कैरेक्टर के बीच का होना चाहिए, एक लोअर केस एक अपर केस लेटर होना चाहिए, एक न्यूमेरिकल डिजिट होनी चाहिए, साथ ही साथ यहाँ पर एक स्पेशल कैरेक्टर भी होनी चाहिए। तो पासवर्ड जनरेट करने के बाद आप लोग यहाँ पर जाकर के चेक बॉक्स पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद I am not a robot पर सेलेक्ट करके आपको यहाँ पर रजिस्टर के बटन पर क्लिक कर देना है। तो अगर आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं थैंक यू के एक मैसेज आएगा, thank you for your registration, जिसके अंदर आपको यहाँ पर एक थैंक यू मैसेज यहाँ पर शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर जो भी फॉर्म है, जो भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन वो ओपन है। तो आप लोग फटाफट यहाँ पर जल्दी से जाकर के रजिस्ट्रेशन सबसे पहले आप लोगों को कर लेना है। उसके बाद आप लोगों को कुछ देर में यहाँ पर मेल पर भी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। तो सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन के बाद AWS की तरफ से आपको यहाँ पर एक मेल भी प्रोवाइड किया जाएगा, जिसके अंदर आप यहाँ पर देखेंगे एक लॉगिन का आपको बटन दिख जाएगा, जिस पे आपको क्लिक करना है और 29 सितंबर को इसी ईमेल आईडी और पासवर्ड के साथ आपको दोबारा से जाकर के लॉगिन करना है और जो भी सेशन यहाँ पर लाइव होने वाला है उसे आपको यहाँ पर अटेंड कर लेना है। तो जैसे आप यहाँ पर लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे, अभी आपको यहाँ पर टाइमिंग दिखाएगा, क्योंकि अभी यहाँ पर पंद्रह दिन बाकी है, तो यहाँ पर टाइम यहाँ पर काउंटडाउन चल रहा है। जैसे ही ये यहाँ पर टाइमिंग खत्म हो जाएगा, उनतीस सितंबर आ जाएगा, आप लोग यहाँ पर इस सेशन को लाइव ज्वाइन कर सकते हैं। तो पांचों मॉड्यूल को आप लोगों को यहाँ पर कंप्लीटली देखना, उसके बाद आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडेंस भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।